हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन जो है वो यहाँ पे चार्ज नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, जब आप लोग यहाँ पे अपना फ़ोन यहाँ पे चार्ज करते हैं तो आपका यहाँ पे जो फ़ोन है वो चार्ज नहीं होता है। तो आपको यहाँ पे क्या करनी है, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में सबसे पहले तो जो केबल आपने लगाया है अपने फ़ोन पर उसको आपको यहाँ पे बाहर निकालनी है। बाहर निकाल के आपको दोबारा से यहाँ पे अपने फ़ोन पे लगा के देखना है। तो ऐसा करने के बाद हो सकता है कि आपके फ़ोन में चार्ज वर्क करने लगे, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और बाई चांस अगर आपका फ़ोन पूरा स्विच ऑफ हो चुका है और आप लोग यहाँ पे चार्ज पे लगा दिए और चार्ज नहीं हो रहा है तो आपको ऐसे में क्या करना है दोस्तों, अगर आपका फ़ोन यहाँ पे स्विच ऑफ हो चुका है तो आप लोग यहाँ पे आधे घंटे तक यानी कि 30 मिनट तक अपने फ़ोन को चार्ज पे रखिए। उसके बाद आप देखिए कि आपका फ़ोन यहाँ पे चार्ज हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो दोस्तों आप लोग जो अपना केबल है ना उससे जो है किसी दूसरे फ़ोन को चार्ज करके देखिए। हो सकता है कि अगर आपके फ़ोन पर केबल में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे आपको दिक्कत आ सकती है, आपके फ़ोन जो है चार्ज नहीं होता है। तो आप लोग यहाँ पे केबल वगैरह को चेंज करके देखिए, और हो सकता है कि आपके अडाप्टर में कोई इशू हो तो ये भी एक प्रॉब्लम हो सकता है। तो कभी-कभी जो है एडाप्टर जो है वो यहाँ पे सॉफ्ट हो जाता है, सॉकेट हो जाता है, जल जाता है। तो आप लोग यहाँ पे उसको भी चेक करिए। अगर आपके जो एडाप्टर है उसमें से कुछ जलने का बदबू आता है तो आप लोग उसको पता कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे ये सारी चीज़ें चेक करिए अपने फ़ोन पर। और अगर फिर भी यहाँ पे आपका जो चार्जर है वो सब चीज़ सही है तो हो सकता है कि आपके फ़ोन में ही प्रॉब्लम हो। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर आपका फ़ोन यहाँ पे ऑन है तो आपको उसको एक बार रिबूट कर लेना है या रिस्टार्ट कर लेनी है। तो उसके बाद आप लोग चार्ज में लगा के देखिए। और अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आता है तो हो सकता है कि आपके फ़ोन में चार्जिंग पोर्ट में प्रॉब्लम हो। तो चार्जिंग पोर्ट में जो प्रॉब्लम होता है वो हार्डवेयर प्रॉब्लम रहता है, तो आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को मोबाइल शॉप पे ले जाना ही पड़ेगा। तो उससे पहले आप लोग चेक कर लीजिए, जो भी सेटिंग मैंने आपको बताया है वो सब चीज़ आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।